सर आप लाइव है।
गुड इवनिंग, रात के नौ बज चुके हैं और आपके सामने फिर से हाजिर हूँ एक नई कहानी के साथ, एक नई दास्तान के साथ। और तमाम आप लोगों के मेल मैसेजेस तब मिल रहे हैं, पढ़ रहा हूँ, कुछ लोगों के मैं नाम नोट करके भी आया हूँ और बहुत सारे सुझाव भी मिले, बहुत सारी तारीफ़ भी आप लोगों ने की, तो दिल से शुक्रिया। और जो सुझाव हैं उसको भी अपनाने की कोशिश करूँगा और नई नई चीज़ें इसमें करने की कोशिश करूँगा। लेकिन मैं अपनी पूरी कहानी सुनाऊँ उसमें पहले दो चीज़ें मैं, एक सर्बा दर्शन है, ये बेंगलोर में रहते हैं, उड़ीसा के हैं। इनका भी मेल जस्ट मैं यहाँ आने से दो मिनट पहले ही पढ़ रहा था। तो ये बेंगलोर में हैं सर्बा दर्शन साहब और उड़ीसा के हैं, और इन्होंने ये कहा कि वहाँ की ट्रैफिक की हालत बहुत ख़राब होती है और मुझे 11 किलोमीटर का सफ़र 90 मिनट में तय करना पड़ता है, और ये शायद अभी <clears throat> नौकरी की तलाश में वहाँ घूम रहे हैं, भटक रहे हैं। तो इनका ये था कि बस से करीब 90 मिनट तक का सफ़र करना पड़ता है 11 किलोमीटर जाने के लिए। तो आजकल ये सफ़र आसान इसलिए हो जाता है क्योंकि रात 9 बजे crime tak पे ये जो कहानी सुनते हैं तो उससे बड़ा पता नहीं चलता सफ़र का और वक्त का। तो सर्वदर्शन साहब, बहुत बहुत आपका शुक्रिया। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि आपका जो ये ट्रैफिक का मसला है वो हल हो, और ये भी दुआ मांगूँगा कि आपकी जल्द से जल्द नौकरी की तलाश भी ख़त्म हो और आप अच्छे रहें। तो मुझे लगा कि ये शेयर करना चाहिए था आपसे, इसलिए मैंने शेयर किया। तो crime tak के तमाम परिवार के सदस्य मेरे सभी का स्वागत आप लोगों का, और सब आप कहानी का इंतज़ार करते हैं रात नौ बजते ही। आ, मुझे भी वैसे ही इंतज़ार रहता है कि नौ बजे और मैं आप लोगों से मिलूं। तो हमेशा की तरह फिर एक चीज़ ये कि crime tak के परिवार को आप लोग इसी तरह बड़ा करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और तमाम लोगों से कहिए जो अब तक जिन्होंने नहीं किया है। बहुत सारे लोग हैं जो कहानी सुनते हैं और उन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा, शायद भूल जाते हों, लेकिन कीजिएगा ज़रूर।
सर एक सवाल आ रहा है सर रेगुलर आ रहा है कि सर वीडियोकॉन टावर आपने प्रॉमिस किया था वीडियोकॉन टावर प्रॉमिस
जी, एक सवाल आ रहा है कि वीडियोकॉन टावर मैंने प्रॉमिस किया, बिल्कुल आज आ, बहुत सारे लोगों ने ये कहा है, मैंने एक दिन बोल भी दिया था, हालांकि मैं एक चीज़ के लिए माफ़ी मांगता हूँ।
एक नहीं सर बहुत सारे हैं।
परसों मैंने ये वादा किया था कि कल सुना दूंगा, जो गुजर गया कल, लेकिन कल मैं भूल गया क्योंकि कल किसी और कहानी में ही उलझता चला गया। लेकिन आज मैं वीडियोकॉन टावर का जो कहानी है, जो उसकी जो कहानी है वो आखिर में आज मैं आपको ज़रूर सुना कर जाऊँगा। पर आज शुरुआत उस टीज़र से जो आपने crime tak पे देखा होगा, आ, बहुत सारे लोगों की आप ही में से फरमाइश थी, कई दिनों से चली आ रही थी लगातार। तो ये नीतीश कटारा मर्डर केस, चूँकि बहुत सारी फरमाइश होती है तो उसको किसको मैं सुनाऊं किसको ना सुनाऊं, तो एक फ़ैसला आसान हो जाता है। चूँकि आप लोगों में से ज़्यादातर का ये कहना है कि वो कहानियाँ सुनाएं जिसमें आप इन्वॉल्व हों, जिसमें आपने रिपोर्टिंग की हो और जिससे जुड़ी हुई कुछ ऐसी चीज़ें हों जो मैंने टीवी पे ना दिखाई या शो में अपने ना बता पाया हूँ। तो इसलिए नीतीश कटारा मेरे लिए इसलिए ज़रूरी था कि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो जुड़ी हुई हैं मुझसे। और जैसे कल मैंने आपको बताया था कि मधुमिता में किस तरह से सीबीआई की जो जांच हुई उसका एप्लीकेशन मैंने लिखा, मेरी हैंडराइटिंग में थी। तो इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपको बताऊंगा। तो नीतीश कटारा मर्डर केस मुझे लगता है कि आप में से ज़्यादातर लोग जानते होंगे। हालांकि इस बात को 16 साल हो गए, आ, ये 2002 की बात है, फरवरी। नीतीश कटारा एक बहुत ही अच्छे फैमिली का एक होनहार लड़का जो एमबीए, और उनकी पूरी फैमिली में आईएएस और आईपीएस की भरमार थी नीतीश कटारा के। नीतीश कटारा के खुद जो फादर थे वो आईएएस अफसर थे और उनकी माँ नीलम कटारा को हम सब जानते हैं। मैंने पिछले 16 साल में जितनी बार मैं उनसे मिला, जितनी बार उनसे बात की, उनको मिलने के बाद एक अजीब सी पॉजिटिव एनर्जी आती है और हौसला भी मिलता है। मतलब बहुत ही बहादुर लेडी जो नीलम कटारा नीतीश कटारा की माँ है, और बहुत सुलझी हुई, बहुत हिम्मत वाली, जिनके जवान बेटे का इस तरह से कत्ल हो जाता है, जिसकी मौत हो जाती है, और वो माँ टूटने की बजाय एक इंसाफ की लड़ाई छेड़ती है और वो लड़ती है तमाम धमकियों के बावजूद, तमाम मुश्किल दुश्वारियों के बावजूद, सिर्फ अपने बेटे को इंसाफ दिलाने के लिए। ऐसा, ऐसे मिसाल बहुत कम मिलते हैं। तो एक तो मैं नीलम कटारा जी को इस मामले में वाकई सलाम करता हूँ, जितनी वो ब्रेव हैं, जितनी बहादुर हैं, और आज भी वो वैसी ही हैं। तो इस केस की वजह से, हालांकि अफसोसनाक केस है, लेकिन उनसे मुलाकात करने का मौका मिला और बहुत ज़माने तक उनके साथ मैं मुलाकात होती रही, चूँकि लगातार ये स्टोरी चल रही थी अदालत से लेकर तमाम जगहों पे। तो नीतीश कटारा एक बहुत ही अच्छे फैमिली का लड़का, जब ये इंसिडेंट हुआ था फरवरी 16-17 फरवरी की रात थी, वो 2002 का साल था, और नीतीश कटारा ने गाज़ियाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी से आ, पढ़ाई की, कुछ एमबीए की, और इसी इंस्टीट्यूट में गाज़ियाबाद के भारती यादव पढ़ा करती थी। भारती यादव डीपी यादव की बेटी, और डीपी यादव आप में से ज़्यादातर लोग जानते होंगे, एक बाहुबली ताकतवर नेता जिनके ऊपर बहुत सारे केसेस तमाम तरह की धाराओं में, और अच्छा खासा उनका बोलबाला, राज्यसभा में भी रहे वो एमपी, और चुनाव वुनाव लगातार लड़ते रहे। तो डीपी यादव एक बाहुबली नेता, और डीपी यादव का बेटा विकास यादव। तो कहानी की शुरुआत हालांकि 2002 में ये इंसिडेंट हुआ, लेकिन उससे पहले से है कि नीतीश कटारा गाज़ियाबाद के इस institute of management technology college में पढ़ाई कर रहे थे और वहीं पे भारती यादव पढ़ रही थी। तो जो पूरी जो मैं आपको कहानी सुनाऊंगा वो इसमें तथ्य गलत ना हो, फैक्ट्स गलत ना हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि अदालती जो फैसले हैं उसको मैं इसमें कोट करूं। तो जो अदालत के फैसले आए और जिस तरीके से सारी चीज़ें अदालत में कार्रवाई हुई, उसकी कहानी के हिसाब से कॉलेज में पढ़ाई के दौरान नीतीश कटारा और भारती यादव एक दूसरे से मिलते हैं, दोनों में प्यार हो जाता है। नीतीश कटारा भारती यादव से शादी करना चाहता है और नीतीश कटारा को ये मालूम था कि भारती यादव कौन है, डीपी यादव कौन है, लेकिन इसके बावजूद चूँकि वो एक उसूल का पक्का, बहुत ही शरीफ, सीधा, निडर, उसे लगता था कि चूँकि उसकी मोहब्बत में कोई छल कपट या ऐसी चीज़ है नहीं, बहुत साफ़ सुथरा है, तो शायद दोनों परिवार के लोग इस शादी के लिए राज़ी हो जाए। हालांकि नीतीश कटारा की मां नीलम कटारा को शुरू में जब पता चला कि भारती यादव कौन है, किसकी बेटी है, तो उन्हें थोड़ा डर भी हुआ था और वो थोड़ी झिझक भी रही थी, लेकिन बेटे के प्यार में फिर <clears throat> उन्होंने भी अपनी रजामंदी दे दी। तो कॉलेज में पढ़ाई के दौरान इन दोनों की दोस्ती, फिर प्यार हुआ। धीरे धीरे ये बात डीपी यादव के घर के लोगों को पता चली। अब डीपी यादव के जो घर में पता चली तो डीपी यादव का बेटा विकास यादव और उसका कज़न डीपी यादव का जो भतीजा है विशाल यादव, आ, इन सबको भी जानकारी थी। तो ये लोग नाखुश थे इन दोनों के रिश्ते से या इन दोनों के मिलने जुलने से <clears throat> और कई बार इसको लेके नीतीश कटारा को धमकी भी दी गई। उससे कहा गया कि वो भारती से दूर रहेगा, लेकिन नीतीश कटारा नहीं माना। वक्त बीतता गया। तभी 16 दिसंबर 2002 को गाज़ियाबाद में एक शादी थी और वो शादी डीपी यादव के एक जानकार की थी। उस शादी में नीतीश कटारा भी पहुंचा, क्योंकि नीतीश कटारा को भी इनवाइट किया गया था। तो शादी में डीपी यादव की तरफ से विशाल यादव, विकास यादव, विकास यादव की मां यानी डीपी यादव की वाइफ, भारती, भारती की बहन और इधर से नीतीश कटारा उस शादी में शादी को अटेंड किया। 16 फरवरी की रात, सर्दी का महीना था और फरवरी में दिल्ली और दिल्ली के आसपास काफ़ी ठंड होती है। तो रात करीब 10-11 बज चुका शादी में। उसके बाद अचानक विकास यादव और विशाल यादव ये लोग शादी के बाद दिल्ली और उसके आसपास में एक बड़ा कल्चर है कि जब शादी वादी होती है तो उसके आसपास के जो एरिया थोड़ा सन्नाटा होता है या फिर जहाँ पे कार वार पार्क होती है या पंडाल के पीछे, तो लोग कारोबार करते हैं, मतलब कार में बैठ के शराब पीना या फिर इधर उधर। तो कहानी यह है कि उस दिन ये लोग भी, इन लोगों ने कुछ ड्रिंक की, विकास और विशाल और उसके बाकी दोस्तों ने, और शादी में नीतीश कटारा को वो देख चुके थे <clears throat> कि नीतीश कटारा आया हुआ, और नीतीश कटारा और भारती को बात करते हुए भी देख लिया। इसके बाद वो रात को विशाल यादव और विकास यादव ये नीतीश कटारा को बुलाते हैं अपने साथ और उसे कहीं चलने के लिए कहते हैं। तो उसे कोई भी वहम नहीं था नीतीश कटारा को। नीतीश कटारा आसानी से तैयार हो जाता है। उसके बाद एक गाड़ी में ये बैठते हैं तीनों और गाड़ी में उसके अलावा एक चौथा शख्स और था और ये गाड़ी चली जाती है। रात ग्यारह, साढ़े ग्यारह की बात थी, दो सोलह फरवरी 2002। उसका नीतीश कटारा को वो लेके चले जाते हैं। उसका नीतीश कटारा वापस लौट के नहीं आता, ना उस शादी में और ना घर। रात के करीब तीन बज जाते हैं। जब तीन बज जाता है तब नीतीश कटारा की माँ नीलम कटारा को फिक्र होती है। नीलम कटारा को मालूम था कि ये शादी में गया और उस शादी में ये तमाम यादव के जो डीपी यादव की फैमिली के लोग हैं वो भी होंगे, तो उन्हें चिंता होती है। वो सीधे उसको फ़ोन मिलाते हैं, नीतीश कटारा फ़ोन पर रिप्लाई नहीं करता है, तो वो भारती यादव को फ़ोन करती हैं नीलम कटारा। उन्हें मालूम था कि भारती यादव और इन दोनों के बीच में जो रिश्ते हैं सब कुछ। तो भारती यादव को जब वो फ़ोन करती है तब भारती यादव कहती है कि नहीं वो तो यहाँ भी नहीं है और मुझे एक डाउट है कुछ, मुझे शक हो रहा है। तो वो भी घबरा जाती है, कैसा शक? उन्होंने कहा कि वो विकास और विशाल के साथ गया और पता नहीं कुछ ऊंच नीच ना हो जाए, तो आप डैडी से बात कीजिए, मतलब डीपी यादव से। उसके बाद भारती डीपी यादव का भी नंबर देती है, लेकिन डीपी यादव फ़ोन नहीं उठाते। उसके बाद और फिर रात कॉल करते हैं, पूरी रात बीत जाती है। अगले दिन सुबह हो जाती है। नीलम कटारा बेहद परेशान, घबराई हुई। तो फिर भारती उन्हें मशवरा देती कि आप पुलिस में कंप्लेंट कीजिए। अब चूँकि रात भर नीतीश कटारा घर नहीं लौटा, दिन हो गया और उसका फ़ोन भी नहीं मिल रहा है, फ़ोन भी बंद है, और तब मोबाइल कॉमन हो चुका था। तो नीलम कटारा को कुछ शक होता है, उनको अजीब सी फीलिंग आती है और वो कहती हैं कि कुछ गड़बड़ है। तो वो सीधे गाज़ियाबाद पहुंचती हैं कवि नगर इलाके में, और कवि नगर पुलिस स्टेशन में जाकर वो एक मिसिंग की रिपोर्ट दर्ज करती हैं कि मेरा बेटा नीतीश कटारा, जिसकी उम्र चौबीस पच्चीस साल, और वो रात शादी में आया था और उसके बाद से गायब है, और मुझे शक है कि इसके गायब होने के पीछे डीपी यादव और उनके परिवार का हाथ है। ये बाकायदा मेंशन उसमें। पुलिस रिपोर्ट लिख लेती है। उसके बाद तमाम तलाशी होती है, लेकिन कुछ पता नहीं चलता है। तो सत्रह फरवरी की की पूरी सुबह शाम लगभग बीत जाती है। उसके बाद अचानक अगले दिन सुबह सुबह जहाँ पे ये शादी थी, जिस जगह पे आखिरी बार नीतीश को देखा गया था, वहाँ से ठीक अस्सी किलोमीटर दूर एक खुर्जा है, खुर्जा शहर है, जहाँ की मट्टी के बर्तन बड़े फेमस हैं, वो अलग अलग डिज़ाइन में जो बना के बेचते हैं। तो अस्सी किलोमीटर है। तो उस खुर्जा के पास एक हाईवे के नीचे सुनसान जगह पे आ, कोई राहगीर गुजर रहा था, उसने एक डेड बॉडी देखी। उसने पुलिस को कॉल किया, पुलिस को बताया। तो वो थोड़ा सा जंगल टाइप का एरिया था <clears throat> हाईवे के नीचे।
जो लाश थी उसका मुंह ज़मीन की तरफ था, पीठ आसमान की तरफ, मतलब वो औंधे मुंह पड़ा हुआ था। तो पुलिस वहाँ पहुँचती है, जब वो देखती है तो उसको बॉडी को देखने से पता चलता है कि इस लाश को जलाने की कोशिश की गई है। और इत्तेफाक से उससे एक रात पहले बारिश हुई थी, तो बारिश की वजह से उस जगह पे पानी काफ़ी जम गया था। तो बॉडी तो लगभग जली हुई थी, लेकिन जो पेट के बल चुके बॉडी थी तो उसको जब पलटा गया तो कुछ पोर्शन नीचे उसके बॉडी के पानी जो कीचड़ बन गया था वो उस बॉडी के नीचे था। तो कातिल ने क्या किया कि मारने के बाद उस पर पेट्रोल डाल के बॉडी को जला दी, लेकिन अंधेरे में रात होने की वजह से वो ये नहीं देख पाया कि जहाँ पे वो जला रहा है वहाँ पे नीचे कीचड़ भी है। तो वो कीचड़ के जिस कीचड़ के हिस्से में जितनी बॉडी आई वो नहीं जली, तो उससे थोड़ी सी शिनाख्त होने में आसानी हो गई। लेकिन फिर भी बॉडी की हालत बहुत बुरी थी। उसके अलावा पेट वेट पे बहुत सारे चोट के निशान थे। ये था कि काफ़ी टॉर्चर किया गया, काफ़ी मारा गया और मारने के बाद जलाया गया। तो पुलिस फिर आती है, बॉडी ले जाती है। उसके बाद अब चूंकि यहाँ से बिल्कुल 80 किलोमीटर के रेंज के अंदर ये लाश मिली थी, तो पुलिस को भी इधर कवि नगर में एक एफ I R कम दर्ज थी मिसिंग की, तो शक होता है तो वो मिलान कराते हैं। फिर नीतीश कटारा की माँ नीलम कटारा को बुलाया जाता है, तो वो बॉडी देख कर अंगूठी से और बाकी चीज़ों से जो बच गई थी उससे शिनाख्त कर लेते हैं कि नीतीश कटारा है। लेकिन हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं था क्योंकि बॉडी की हालत बहुत ख़राब थी। तो फिर उसके बाद डीएनए किया जाता है नीलम कटारा के और उस बॉडी का, तो डीएनए मैच कर जाता है। तो इससे ये कंफर्म हंड्रेड टेन परसेंट अब कंफर्म हो जाता है कि ये लाश नीतीश कटारा की है। तो अब जैसी ही लाश मिलती तो हड़कंप मच जाता है। <clears throat> तब तक ये खबर मीडिया में भी इस तरीके से नहीं आई थी क्योंकि अभी तक मिसिंग का मामला था। लेकिन जैसे ही लाश मिलती है और लाश के साथ अब डीपी यादव की फैमिली का नाम जुड़ता है तो फिर जाहिर सी बात है ये हेडलाइन बन जाती है। फिर हम लोगों को पता चलता है। इत्तेफाक से जिस दिन ये इंसिडेंट हुआ सोलह सत्रह फरवरी, मैं काठमांडू में था। एक अभी कल मैं मेल भी पढ़ा था, किसी ने मुझसे कहा था कि एक किडनी रैकेट के बारे में कभी आप कहानी सुनाएं। तो वो उसी किडनी रैकेट के सिलसिले में मैं एक डॉक्टर था जिसे पकड़ा, जो यहाँ पे जिसकी इंडिया में तलाश थी, उसने बहुत सारे लोगों के किडनी निकाल लिए थे गलत तरीके से, इलीगल, और वो वापस भाग के वो नेपाल पहुँच गया था। तो हम लोगों को पता चला कि वो नेपाल में है। तो मैं उस स्टोरी को कवर करने के लिए काठमांडू पहुँच गया और जिस दिन काठमांडू पहुँचा उसी दिन या उसके नेक्स्ट डे ये इंसिडेंट होता है। तो मतलब मैं 15 या 16 फरवरी 2002 को काठमांडू गया था और उसी दिन 16 और 17 फरवरी की रात को यहाँ पे नीतीश कटारा का मर्डर होता है। तो खैर <clears throat> यहाँ पे मेरी टीम में एक मेरे साथ थे गुंजन कुमार। अब गुंजन ने छोड़ दिया, वो अब प्रिंट में चला गया है, तो बहुत ही अच्छा रिपोर्टर होने हार। तो हम लोग साथ गए थे, तो गुंजन इस स्टोरी को कवर कर रहा था। लेकिन मैं जब काठमांडू में पता चला और डीपी यादव इनका नाम आया तो मैं लगातार टच में था गुंजन के, क्योंकि मेरी क्यूरियोसिटी भी थी जानने की। तो जब ये सारी चीज़ें हो गई, डीएनए मैच कर गया और नीतीश कटारा की फैमिली ने शक जता दिया था, तो अब पुलिस ने, अच्छा इस दौरान में हुआ ये कि ये दो दिन से शादी के बाद से विशाल और विकास यादव गायब हो गए। अब पुलिस ने जब तफ्तीश की तो दोनों गायब, तो अब और यकीन हो गया, शक यकीन में बदल गया कि यही दोनों हैं। इस दौरान जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो शादी में बहुत सारे ऐसे विटनेस मिले जिन्होंने बताया कि हाँ, उस रात 16 फरवरी की रात आखिरी बात ग्यारह साढ़े ग्यारह के करीब उन्होंने विशाल, विकास यादव और एक और शख्स उसको नीतीश कटारा को अपने साथ गाड़ी में बैठाकर ले जाते हुए देखा था। तो ये एक बहुत अहम सबूत था। तो अब विकास और विशाल की तलाशी शुरू हुई और दोनों भागे हुए। पुलिस अपना जांच करती रही। अब डीपी यादव को इस इलाके में दबदबा ये दुनिया जानती है। तो इधर पुलिस के ऊपर फोर्स प्रेशर कि केस को सॉल्व करें, उसको पकड़ें। नीलम कटारा ने अब मतलब हिम्मत दिखाते हुए उन्होंने कहा कि मैं तो लड़ाई लड़ूंगी। उनके ऊपर बहुत सारे प्रेशर कि आप ये चीज़ें वापस लीजिए ये, लेकिन वो अडिग, वो पीछे नहीं हटी। दूसरा फिर ये चूँकि नीतीश कटारा की फैमिली में ज़्यादातर लोग I S I P S, तो एक उधर से भी प्रेशर पड़ा, उस लॉबी से भी। तब मजबूरी में पुलिस को काम करना शुरू करना पड़ा यूपी को। इस दौरान में जब प्रेशर ज़्यादा पड़ा तो करीब करीब 20 दिन के बाद, 15-20 दिन के बाद एमपी में एक जगह से विशाल और विकास यादव को एक रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार कर लिया जाता, चूँकि उसके बारे में हर जगह इन्फॉर्मेशन दे दी गई थी। तो एमपी में वहाँ की लोकल पुलिस इसको रेलवे स्टेशन पर शिनाख्त कर लेती है, विशाल और विकास को दोनों को गिरफ्तार कर लेती है। जैसी वो खबर मिलती है तो यहाँ से यूपी पुलिस रवाना होती है और वो उसको वापस लेकर आती है। लाने के बाद उन दोनों से पूछताछ होती है। शुरू में दोनों मना करते हैं, लेकिन फिर वो सारी चीज़ें जब पुलिस उन्हें बताती है कि ये, ये प्रूफ है, तुम आखिरी बार तुम्हारे साथ था और ये सारी चीज़ें, तो वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। और उनका जो इकरार इकरार जुर्म था वो बाकायदा कैमरे में रिकॉर्ड हुआ था और वो बाद में एक न्यूज़ चैनल पे चला भी था करीब छः महीने के बाद इस इंसिडेंट के। हालांकि फिर बाद में विकास और विशाल कोर्ट में पलट गए, उन्होंने कहा कि हमने ऐसा कोई कन्फेशन नहीं किया और हमने नहीं मारा। लेकिन खैर फिर पुलिस ने जब उन दोनों को पूछताछ की तो ये पता चल गया और पुलिस का कहना था कि सारे सबूत हैं। इस दौरान अब मीडिया में इस मर्डर को लेकर अलग अलग तमाम स्टोरीज आने लगी और उसमें ये भी कि नीतीश कटारा और भारती एक दूसरे से प्यार करते थे, शादी करना चाहते थे और इसीलिए उनको मार डाला गया। तो मैं चूँकि काठमांडू में था तो गुंजन यहाँ ये स्टोरी कवर कर रहा था। तो जब गुंजन ने इस रिश्तों के बारे में एक पूरा, एक दिन एक स्टोरी की शो निकाला तो उसके पास फ़ोन आया और वो फ़ोन खुद डीपी यादव ने किया था और उन्होंने ये कहा कि ये जो तुम कर रहे हो ये ठीक नहीं है और इसका अंजाम बड़ा बुरा होगा, ये तमाम चीज़ें। तो गुंजन बड़ा डर गया, जाहिर सी बात है उस जगह पे कोई भी डरे, तो ये खुल्लम खुल्ला धमकी थी। अच्छा, डीपी यादव को मैं जनसत्ता के ज़माने से जानता था क्योंकि मैंने बहुत सारी स्टोरीज़ कवर की थी, तो बाय फेस भी वो भी मुझे अच्छे से जानते थे। तो जब ये गुंजन की स्टोरी चली तो धमकी आई, तो अब धमकी के बाद ये था कि कुछ प्रिकॉशन के लिए कुछ करना है। तो फिर इस दौरान मैं वहाँ से काठमांडू से लौटा, जिस दिन मैं लौटा उसी दिन ये धमकी की बात थी। अब यहाँ पे भी देखिए खेल क्या होता है। मैं आया और उसने बताया कि ऐसे ऐसे फ़ोन आया और ऑफिस में भी सबको पता था कि उसको धमकी मिली है। तो पहली चीज़ ये मैंने कहा कि तुम, वो मयूर विहार इलाके में रहता था, मैंने कहा तुम एक मयूर विहार पुलिस में एक रिटर्न में दे दो, थोड़ा सा तुम्हें प्रोटेक्शन मिलेगा और घर के आसपास भी तुम निकलोगे तो पुलिस भी एक दो राउंड मार लेगी। तो वो उसने एस एच ओ को दे दिया और थोड़ी सी वो उसकी सुरक्षा वरक्षा होने लगी। अब मैं जब आया तब अब स्टोरी करनी है, तो डीपी यादव का फ़ोन आया मेरे पास कि आपका चैनल ऐसे ऐसे चला रहा, आप मेरे पुराने जानकार हैं, ये है, मैं आपको जनसत्ता से जानता हूँ और ये गुंजन जो है ये इसने यही किया। तो फिर अब मैं वहाँ पे बीच में वो समझौता कराना हूँ। मैंने कहा देखिए वो हो गया, अब वो आप, लेकिन आपने भी उसको डरा दिया, उसको धमकी दे दी, बड़ा डरा हुआ है वो, तो अब ऐसा मत कीजिए, कुछ धमकाया वमकाया कीजिए। तो कहा नहीं नहीं ठीक है ठीक है, अब मैं, तो मैंने कहा मैं कुछ करता हूँ। <clears throat> अच्छा, मुझे लगा कि अब सारी स्टोरी लगभग निपट गई है, वो भी पकड़ा गया है, अब इसमें ज़्यादा क्या करना है। पर नसीब ऐसा कि अब बॉस ने कहा कि ये तो डर गया है और मैं था नहीं तो तुम ये लगातार काम भी कर रहा है, तो तुम आ गया तो तुम अब इसको करो इस स्टोरी को। तो पहले दिन मैंने इधर उधर बात की, उसके बाद फिर ये था कि एक लाइन में स्टोरी ये थी कि इस मर्डर की वजह क्या है। किसी भी क्राइम में मोटिव सबसे इंपॉर्टेंट होता है, मकसद किस लिए खून किया गया, अदालत में इसी के बेस पे सज़ा और उसका फैसला भी होता है। तो लगातार मीडिया में और ये बयान आ रहा था, डीपी यादव की फैमिली का कहना था कि भारती और नीतीश कटारा के बीच में कोई रिश्ता नहीं था, वो एक दूसरे को जानते भी नहीं थे और वो एक दूसरे से मिलने का तो सवाल ही नहीं है। जबकि दूसरी तरफ से ये आ रहे थे सारे कि ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, एक दूसरे से मिलते जुलते थे। फिर आया कि इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी में भी ये चूँकि पढ़ते थे और वहाँ पे भारती हॉस्टल, वो हॉस्टल में रहता था नीतीश कटारा।
तो उसके नीतीश कटारा के कुछ दोस्तों के मेरे पास आए कि हमारे हॉस्टल में भी आकर कुछ लोगों ने हमें धमकाया है कि नीतीश कटारा भारती के बारे में कोई को मुंह नहीं खोलेगा, कुछ बोलेगा नहीं। तो जब ये मुझे पता चला तो मैं पहुंच गया इसी इंस्टीट्यूट में और उसके हॉस्टल में, और उन लड़कों से जो थे उनसे बात की, लेकिन वो सारे डरे हुए थे, कैमरे पे कोई बात करने को तैयार नहीं। उन्होंने कहा ऑफ द रिकॉर्ड सब बात करेंगे। तो फिर मैंने रजिस्टर वजिस्टर जो है वो प्रूफ के तौर पर उठाया। उस रजिस्टर में बाकायदा एंट्री थी, कौन कौन आता है किससे मिलने के लिए, तो उसमें बाकायदा भारती की भी एंट्री थी। तो वो एक प्रूफ था ये साबित करने के लिए कि ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं। अब उसके बाद आके ये स्टोरी कर दी और ये स्टोरी ऑन एयर हो गई, आज तक पे चली। जैसी ही चली उसके पाँच मिनट के बाद <clears throat> असाइनमेंट डेस्क पे हमारे फ़ोन आया। तब हमारे असाइनमेंट पे उस वक्त शिफ्ट इंचार्ज जेपी दीवान थे। जेपी दीवान सर बड़े सीनियर थे, अब नहीं है हमारे पास, दूसरे चैनल में। तो फ़ोन डीपी यादव ने किया था और उसने कहा कि यह अभी तक तो ये था, अब आपने पूरा ही हमारे ख़ानदान की इज्जत की ऐसी की तैसी कर दी है और ठीक नहीं है, ये है वो है वो। तो जेपी दीवान जी <clears throat> ने खैर जो भी था फ़ोन रखा। उसके बाद उन्होंने मुझे बताया ऐसे ऐसे फ़ोन आया था और वो तुम्हारे बारे में कह रहा था। इसके बाद थोड़ी देर के बाद असाइनमेंट पे फिर फ़ोन आता है। अब मैं तब वहीं खड़ा हुआ था। तो जेपी दीवान ने कहा कि इशारे में मुझे बताया उन्हीं का है, तुम जाओ। मैंने कहा नहीं नहीं आप मुझे दे दो। तो फिर मैंने फ़ोन लिया। <clears throat> तो मैं जैसे उनसे बात करता था, नमस्कार कैसे हैं आप, ये तो तो वो उधर से एकदम गुस्से में कि ये तुमने सही किया, तुम तो गुंजन की बात कर रहे थे मुझसे और कह रहे थे अब ऐसा कुछ नहीं होगा, और तुमने तो बाकी रही सही भी इज्जत जो है वो बदनाम कर दी। तो बस ध्यान रखना है एक चीज़ का, वो मुझे लाइन हमेशा याद रहती कि जब सड़क पे चलोगे या जाओगे तुम गाड़ी में तो ट्रक कभी ये नहीं देखेगा कि सामने वाली गाड़ी में या पैदल शम्स ताहिर खान जा रहा है या कोई और है, तो ट्रक से बच के रहना। अब इतना बोलना था, वो फ़ोन उसके बाद रख दिया। <clears throat> उस वक्त मुझे कुछ समझ ही में नहीं आया। फिर जेपी दीवान जी ने कहा कि क्या हुआ, तो मैंने कहा ऐसे ऐसे कह रहा था। तब उन्होंने मुझे मतलब समझाया। अच्छा, ईमानदारी से उस वक्त समझ में नहीं आया था, तो ये सीधा सीधी धमकी थी। अब उस वक्त रात का टाइम था, मुझे घर जाना था, और तब मेरे पास मोटरसाइकिल हुआ करता था, <clears throat> मैं बाइक से आता जाता था। तो बाइक को निशाना बनाना बड़ा आसान काम होता। तो फिर जेपी दीवान जी ने कहा कि नहीं तुम बाइक से नहीं जाओगे, तुम ऑफिस की कैब से घर जाओ। तो मैंने कहा चलो ठीक है। फिर ये सोच रहा था अगले दिन घर से फिर कैसे आऊँगा, लेकिन मैंने कहा चलो कुछ कर लूँगा। तो उनके कहने पे मैं उस दिन कैब से गया। फिर अगले दिन आया तो बाकी बॉसेस को पता था। तो फिर ये हुआ कि नहीं अभी तुम अगले एक आध हफ्ते तक बाइक नहीं चलाओगे और तुम ऑफिस के कैब में बाकी लोग बैठते हैं उनके साथ जाया करो। तो एक हफ्ता फिर मैं ऐसे गया। <clears throat> तो ये खैर उसका एक पार्ट था, उस धमकी का और उस इसका। आ, लेकिन हाँ वो एक एक मोड़ आता था जब रात को अंधेरे, चूँकि रात को जनरली ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे से पहले घर पहुंचता नहीं था, तो अंधेरा होता था और जब भी जब मैं गुजरता था और वाकई कोई ट्रक को देखता था तो डर लगता था ईमानदारी से। खैर धीरे धीरे बाद में उसके बाद बातचीत भी हुई और जाहिर सी बात है उस वक्त सारी चीज़ें होती हैं तो वो चीज़ें धीरे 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 ख़त्म हो गई। लेकिन खैर कहानी पे अब आते हैं। तो जब इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया और इन्होंने इकरार जुर्म कर लिया, <clears throat> उसके बाद अदालत में ये मामला चला। <clears throat> और जब ये गिरफ्तारी हुई 2002 में, उसका 2004 तक, अब आप देखिए अभी तक दबदबा, करीब छियासठ बार विकास यादव को बेल मिला, तब मर्डर के चार्ज है, उसके बावजूद अलग अलग किसी भी रीज़न से। अब दो साल में छियासठ बार बेल, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा है। तो नीलम कटारा को ये बात पता थी, वो लगातार लड़ाई लड़ रही थी, पूरे केस पे नज़र रखी हुई थी। फिर उन्होंने ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ले गए, उन्होंने कहा कि ये क्या है, और उन्होंने कहा कि अगर ये यूपी में ही मामला चलता रहा तो हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर संज्ञान लेते हुए बाकायदा 2006 में कहा कि इस केस को जो है आ, दिल्ली ट्रांसफ़र कर दिया जाए और इसकी सुनवाई दिल्ली में होगी। ज्यूरिसडिक्शन यूपी है, गाज़ियाबाद है कोर्ट, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, फ्री एंड फेयर ट्रायल होगा तो उसके लिए इसको दिल्ली में करें। तो ये केस ट्रांसफ़र दिल्ली में हुआ, उसका दिल्ली में सुनवाई हुई, fast track fast track court में इसकी सुनवाई चली और छः में ट्रांसफ़र होता है। 2008 में ट्रायल कोर्ट फैसला सुनाती है। जो उस रात विकास और विशाल यादव दोनों जो गए थे, उनके साथ जो तीसरा बंदा था उसका नाम था सुखदेव पहलवान, वो एक सुपारी किलर टाइप का था, तो उसको साथ ले गए थे। तो सुखदेव पहलवान भी बाद में गिरफ्तार हो गया था। तो ट्रायल कोर्ट ने दिल्ली की जो लोअर कोर्ट है उसने अपना फैसला सुनाया 2008 में 30 मई को, उसमें इन तीनों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई, लाइफ इम्प्रिजमेंट। मामला फिर हाई कोर्ट में गया। हाई कोर्ट ने भी चौदह में, 2014 में, आठ और छः, छः साल लगे हाई कोर्ट तक में, चौदह में हाई कोर्ट ने फिर लाइफ इम्प्रिजमेंट की सज़ा को बरकरार रखी। लेकिन नीलम कटारा इससे खुश नहीं थी, उनका मानना था कि इसमें मैक्सिमम फांसी की सज़ा होनी चाहिए। तो फिर वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई इस अर्जी के साथ। सुप्रीम कोर्ट ने उस, उनकी उस अर्जी को ठुकरा दिया। और हाँ, लोअर कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने अपने फैसले में ये कहा था कि ये <clears throat> एक तरह का ऑनर किलिंग है, क्योंकि भारती यादव के नीतीश कटारा के साथ जो रिश्ते थे वो उसकी फैमिली को या दीप यादव की फैमिली को पसंद नहीं था, तो ये ऑनर किलिंग था, जजमेंट में लिखा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको पलट दिया, उसने कहा कि ये ऑनर किलिंग नहीं था, और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर की कैटेगरी में नहीं आता है, तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट के जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट का फैसला था उसको 25 साल पहले जो हाई कोर्ट ने कहा था उसने 30 साल की सज़ा थी। लाइफ इम्प्रिजनमेंट में दो तरह की सज़ा होती है। एक, अगर आपने साल नहीं लिखा तो फिर इसका मतलब है जब तक आप जिंदा हैं तब तक आप जेल में रहेंगे, और अगर लाइफ इम्प्रिजनमेंट के साथ अगर ईयर मेंशन कर देते हैं तो फिर उतने ही साल रहेंगे। तो लोअर कोर्ट ने 30 साल लिखा था, हाई कोर्ट ने भी उसको 30 साल लिखा, सुप्रीम कोर्ट ने इसको 25 साल कर दिया। तो 2016 में अक्टूबर के महीने में सुप्रीम कोर्ट का आखिरी फैसला आया है, दो साल हो गए इस बात को, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इन विशाल और विकास यादव को 25-25 साल की और जो पहलवान है सुखदेव पहलवान जो शूटर था उसको 20 साल की सज़ा। तो अब 25 25 साल दोनों और 20 साल ये, जिसमें से करीब 16 साल की सज़ा काट चुका है विशाल और विकास यादव, तो उस हिसाब से सात साल की सज़ा बाकी है। लेकिन यहाँ पे एक कहानी और देखिए कि यही विकास यादव, डीपी यादव का बेटा, जो 2002 में नीतीश कटारा का मर्डर करता है, जिसके लिए उम्र कैद की सज़ा हुई उसे, ठीक तीन साल पहले 1999 में जेसिका लाल मर्डर केस में भी शामिल था। इसने मर्डर नहीं किया, लेकिन मनु शर्मा जो मेन एक्यूज्ड है, जो भी जो खुद उम्र कैद की सज़ा काट रहा है, जिस रात ये लोग दिल्ली के उस पब में गए थे, इसकी कहानी जेसिका लाल की मैं कभी आपको पूरी डिटेल में सुनाऊंगा। तो जेसिका लाल पे जब गोली चलाई थी मनु शर्मा ने, तो उसके साथ तीन दोस्त थे, उन तीन दोस्तों में एक विशाल <clears throat> विकास यादव भी था <clears throat> और उसके बाद उसने उसको छुपने में और तमाम मदद की थी। बाद में इस मामले में हालांकि मर्डर का चार्ज नहीं लगाया कोर्ट ने, लेकिन उसको चार साल की सज़ा सुनाई थी विकास यादव को। तो 1999 में जेसिका लाल केस हुआ था, उसके बाद उस मामले में उसको चार साल की सज़ा हुई थी और 1999 में इस मामले में वो जब पकड़ा गया उसके बाद वो बेल पे था, और जब नीतीश कटारा का मर्डर हुआ तो मतलब बेल आउट होते हुए उसने कत्ल किया था, ज़मानत पे बाहर ज़िंदगी जी रहा था और उसी ज़मानती पीरियड में उसने ये मर्डर किया। मतलब आप ये देखिए कि ज़मानत का कई बार अगर ये होता कि ज़मानत ना मिलती तो शायद नीतीश कटारा की ना जान जाती, कहने को। तो 1999 में जेसिका लाल मर्डर में भी ये शामिल, जिसमें चार साल की सज़ा पाई, हालांकि मर्डर मनु शर्मा ने किया, लेकिन सबूत मिटाना, उसका साथ देना, इन तमाम चीज़ों में शामिल था। और फिर 2002 में उस जेसिका लाल के मर्डर के तीन साल के बाद नीतीश कटारा के मर्डर में ये शामिल, और उसमें ये अभी उम्र कैद की सज़ा काट रहा है। और इसमें जो नीलम कटारा है उनका ये था कि कम से कम फांसी की सज़ा होनी चाहिए थी, लेकिन खैर फांसी की सज़ा नहीं है तो 25 साल की सज़ा दी है। 25 में से मुझे एग्जैक्ट, क्योंकि कई बार ये बाहर भी वो आए, लेकिन शायद 16 साल हो चुके हैं, 2002 से जोड़े तो हाँ 16 साल और 5 4 9, तो 9 साल करीब और है।
और तब ये दोनों आज़ाद होंगे। अच्छा इसमें एक चीज़, अभी तो कहानी पूरी थी। जब ये एमपी में पकड़ा गया विशाल और विकास यादव, और इसको रेलवे स्टेशन से जब पकड़ लिया गया तो फिर यहाँ से यूपी पुलिस गई। यूपी पुलिस उसको जब लेकर आ रही थी तो यूपी पुलिस बाई रोड लेकर आ रही थी इन दोनों। तो रास्ते में बहुत लंबा वक्त मिला इन लोगों को बात करने के लिए, विशाल और विकास। तो जो इंस्पेक्टर लेकर आ रहा था वो मेरा जानने वाला इंस्पेक्टर था, अच्छे रिश्ते थे उसके साथ। तो जब ये थोड़ी चीज़ें नॉर्मल हुई तो फिर मैंने उससे पूछा कि वो जर्नी में ऐसी क्या कुछ बात हुई, क्या थी? तो उसने जो बहुत सारी चीज़ें बताई, लेकिन जो मैं आपको शेयर करता हूँ उसमें एक बोला कि <clears throat> पहली बार मैं उससे मिला था जब लेकर आ रहा था, तो एकदम कूल रास्ते में, और रास्ते में सिर्फ एक ही डिमांड करता था और वो सिगरेट की, सिगरेट बहुत पीता था, इसके अलावा चाय वाय जब भी। लेकिन बोला कि वो बहुत फर्राटेदार अंग्रेज़ी बोल रहा था और बहुत ही मैनर वाला, डिसेंट। तो ये बड़ा इम्प्रेस हुआ पुलिस वाला। तो उसने कहा तुम इतने अच्छे बच्चे, इतनी अच्छी अंग्रेज़ी बोल रहे हो तुम्हारी, और वो कई नॉलेजेबल बातें कर रहा था, तो ये सब कैसे? तो उसने जो लाइन कही थी वो ये थी कि ये मुझे घर से असल में मेरे अंदर आ गया, मैंने आसपास जो अपने माहौल देखा बचपन से, उसका असर है। अगर मुझे इस माहौल से दूर रखा जाता तो मैं आज शायद कुछ और होता। तो ये लाइन मैं कभी नहीं भूलता हूँ, क्योंकि वो पढ़ने में तेज़ था, समझदार था, दिखने में अच्छा, लेकिन माहौल ने उसको बिगाड़ दिया और माहौल घर के आसपास से ही मिला, जिसका उसे बड़ा रिग्रेट भी था कि अगर मुझे अच्छा अच्छी परवरिश मिलती, अच्छा माहौल मिलता तो शायद आज मैं पुलिस की कस्टडी में ना होता। तो ये कई बार मुझे लगता है कि परवरिश का बहुत असर पड़ता है। इस पूरी कहानी का जो है वो आज भी मुझे लगता है कि अगर उसे बचपन से परवरिश इस तरह की मिलती तो शायद वो ऐसा ना होता। दूसरा इस कहानी का जो सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है वो ये है कि जब ये सारी चीज़ें हो गई और ये विशाल विकास सब पकड़े गए, तो भारती जो इस पूरी कहानी में चूँकि जिसकी वजह से कत्ल हुआ, उसको लंदन भेज दिया फैमिली वालों ने फर्दर स्टडीज़ के नाम पर, तो वो लंदन चले गया। अब यहाँ पे ये थी कि वो मेन विटनेस थी, उससे उसके रिश्ते से मोटिव तक कोर्ट पहुँच सकता था, तो उसकी पेशी के लिए, उसकी गवाही के लिए लगातार कोशिश की गई, लेकिन वो आई नहीं। उसके बाद <clears throat> कोशिश तमाम जो वकील हैं नीलम कटारा की तरफ से इन लोगों ने फोर्स किया कि उसको बुलाया जाए, बुलाया जाए, पर वो नहीं आई। फिर उसके बाद <clears throat> कुछ एक ऐसा पीरियड आया जब खुद भारती के घर वालों ने कहा कि उसे पता नहीं है कि वो कहाँ है लंदन में, उससे संपर्क नहीं हो रहा है। लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया, नीलम कटारा लेकर गई, उन्होंने बहुत कानूनी लड़ाई लड़ी अपने बेटे के लिए और उन्होंने कहा कि वो बहुत अहम है इस मामले में गवाही उसकी। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर ऑर्डर पास किया कि नहीं, उसकी गवाही ज़रूरी है और ये होना चाहिए। और उसके बाद उसके पासपोर्ट को वो किया गया <clears throat> कि अगर आप नहीं आते हो तो एक तो पासपोर्ट रद्द है, दूसरा उसको भगोड़ा घोषित कर देंगे। तो अगर पासपोर्ट रद्द हो जाता और भगोड़ा घोषित करते हैं तो इसका मतलब फिर उसको लंदन से डिपोर्ट करके यहाँ आना पड़ता और गिरफ्तारी होती। तो जब और कोई रास्ता नहीं बचा, अब लगा कि नहीं अब तो ये गिरफ्तार हो जाएंगे और उसके बाद आ, कोई चांस नहीं है बचने का, तो फिर मजबूरी में 2006 में इस इंसिडेंट के तीन साल के बाद भारती यादव इंडिया आती हैं, बाकायदा उनकी गवाही दर्ज होती है और कोर्ट में उनकी गवाही ये थी कि नीतीश कटारा के साथ मेरा कोई रिश्ता नहीं था। हाँ, एक इंस्टीट्यूट में पढ़ते थे, एक कॉलेज में पढ़ते थे, जानते थे एक दूसरे को, लेकिन प्यार मोहब्बत या शादी करना ऐसा ऐसा कुछ नहीं था। तो वो सारी चीज़ों से उन जो भारती के बयान थे वो पलट चुके थे और यही बयान दिया गया था। हालांकि नीलम कटारा और बाकी लोगों का ये कहना था, जो दूसरा पक्ष था, कि वो परिवार के दबाव और परिवार की इज्जत के खातिर ऐसा बयान दिया। और नीलम कटारा ने ये खुद इंटरव्यू में कहा, मुझसे भी ये कहा मेरे मेरे साथ इंटरव्यू में, कि उन्हें भारती से कोई शिकायत नहीं है, इसलिए कि उसके परिवार जिसके साथ, जिन लोगों के साथ रहना है, जिनके साथ है, तो वो जो कहेंगे वो वैसा करेगी, तो वो अपने परिवार का फ़र्ज़ अदा कर रही है और इसीलिए उन्हें कोई शिकायत नहीं है। तो उस गवाही के बावजूद, हाँ, चूँकि बहुत सारे जो कोर्ट में क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ तो कहा गया ठीक है आपके रिश्ते नहीं, लेकिन ये जो सारे गिफ्ट, बहुत सारे कार्ड थे वैलेंटाइंस डे के और ये वो, तो उस उस कार्ड के जो टेक्स्ट मजमून थे वो सारी चीज़ें थी, वो साफ साफ चुगली खा रही थी कि रिश्ते क्या थे दोनों के। तो वो चीज़ें अदालत ने बड़ी इंपॉर्टेंट मानी और उन उन सबूतों के को भी सामने रख के ये फैसला सुनाया, जिसकी वजह से इन दोनों को उम्र कैद की सज़ा मिली है। तो ये है पूरी कहानी नीतीश कटारा की कि एक इश्क ऐसे, एक इश्क कैसे उसकी जान की दुश्मन बन गई और कैसे उसका कत्ल हो गया। लेकिन इसमें इंसाफ हुआ और हालांकि नीलम कटारा को आज भी लगता है कि फांसी से कम सज़ा नहीं होनी चाहिए, लेकिन फिर भी अदालत ने 25 साल की सज़ा सुनाई। तो नीतीश कटारा की तो पूरी कहानी ये थी। अब आपके अगर कुछ सवाल हैं तो मैं, हाँ एक चलिए अब अचानक आ गया, मैं सवाल छोड़िए आज आप। फिर बहुत सारे लोगों ने वीडियोकॉन टावर की बात की थी तो मैं अपना वादा निभा देता हूँ। आ, बहुत पहले जो मेरा पहला क्राइम का शो था, जब मैंने आज तक ज्वाइन किया, उसके साल भर के अंदर अंदर वो जुर्म था, वीकली सैटरडे रात साढ़े ग्यारह बजे, संडे रिपीट होता था साढ़े ग्यारह बजे। तो उसमें तमाम खबरें हम लोग दिखाया करते थे। तो एक अच्छा वो जुर्म मैं पूरा तब ट्रैवल करता था पूरा, हर सैटरडे को जनरली मैं निकल जाता था और ट्यूसडे वेडनेसडे तक दिल्ली लौटता था शूट करके। कश्मीर से कन्याकुमारी तक मैंने ट्रैवल किया तब। और फिर मेरा थर्सडे को एंकर शूट हुआ करता था जुर्म का। तो एंकर शूट हम रात को करते थे किसी जंगल में, किसी हवेली में, अलग अलग लोकेशन पे। और वह एंकर शूट जनरली शुरू होता था रात नौ बजे और ख़त्म होता था दो तीन चार बज जाते थे।
तो एक एपिसोड का एंकर शूट मैं कर रहा था, वीडियोकॉन टावर तब हमारा ऑफिस हुआ करता था झंडे वालान में। एक झंडे वालान में बहुत बड़ी हनुमान की मूर्ति लगी हुई है जो एक सौ कुछ फीट ऊंचाई पे है, मेट्रो एकदम के साथ साथ लगी हुई है। आप में से बहुत लोगों ने जो दिल्ली आए होंगे देखा होगा, या दिल्ली के वो सिंबॉलिक पिक्चर में से भी एक है। तो उसी के पीछे एक भूली भटियारी जगह है, जंगल है थोड़ा सा, तो वहाँ हम शूट कर रहे थे रात को। तो शूट में काफ़ी लाइट, करीब पंद्रह लोगों की टीम होती थी जो लाइट बॉय, क्रेन, ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते थे। एक एंकर को शूट करने में मिनिमम करीब एक घंटा लगता था, वो लोकेशन चेंज करना और सारी चीज़ों में बहुत मेहनत होती थी। तो मेरे कैमरामैन एक ताहिर चौधरी हुआ करते थे, कम से कम दो तीन चार कैमरामैन होते थे, लेकिन वो ताहिर चौधरी एक जगह पे क्रेन को फिट कर रहा था। तो उस क्रेन के साथ में एक पेड़ की टहनी आ रही थी, एक बहुत मोटी सी। तो उसे लगा कि ये थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा, तो उसने रात को दो तीन लड़कों को बुलाया और उस पूरी टहनी को काट दिया। तब मेरा जो एंकर शूट कराते थे वो मेरे टीम में प्रोड्यूसर हुआ करते थे आमिर हक। अब फिर वो लिखते भी अच्छा, सब कुछ मेहनती बहुत। तो आमिर हक उसके बाद अब छोड़कर चला गया, वो टाइम्स नाउ में है और यूपी में लखनऊ में है, क्योंकि फैमिली लखनऊ में है। तो आमिर हक प्रोड्यूसर हुआ करते थे, आमिर हक ही सारा शूट वूट कराते थे। तो पेड़ जब काट दिया ताहिर चौधरी ने, उसके बाद एंकर शूट शुरू होता है। पहले ही एंकर ख़त्म किया था, तब तक एकदम ठीक ठाक नॉर्मल आमिर। अचानक क्या देखते हैं कि एक उसी जगह पे एक खंडर टाइप की दीवार थी, थोड़ी ऊंची, मतलब आप मान के चलिए कि दस फीट ऊंची दीवार थी। वो दीवार पे चढ़ता है और उसके बाद अचानक बोलता है चौधरी को कि ताहिर चौधरी देखो मैं कूद जाऊंगा, और ये बोल के वो कूद जाता है, नीचे उठ गिरता है, पता नहीं कितनी चोट लगी। वो उठता है, फिर वापस जाता है दीवार पे, फिर कहता है देखो मैं कूद रहा हूँ। तो ऐसे करके वो पाँच छः बार कूद रहा था। ताहिर चौधरी समझ रहा मजाक कर रहा है, लेकिन जब ये होने लगा तो बाकी एक राजू भाई कैमरामैन वो उन्होंने देखा, बाकी जो लाइट बॉय हैं उन लोगों ने देखा, तो उन्हें लगा कि कुछ गड़बड़ है। फिर उसने अचानक एक डंडा उठाया, वही जो टहनी काटी थी ताहिर चौधरी ने, उसी में से एक डंडा उठाया और वो दो तीन कैमरा जो लाइट बॉय थे उन सबको पीटना शुरू कर दिया। फिर ताहिर चौधरी को भी उसने दो तीन लगा दिया। अब सारे लोग घबरा गए कि ये क्या हो रहा है, और वो एकदम रुक नहीं रहा, दौड़ रहा है, लोगों को मार रहा है, पीट रहा है, दीवार पे चढ़ रहा है, कूद रहा है। अब मेरी भी हवा ख़राब की ये अचानक हुआ क्या है, मैं आवाज़ दे रहा हूँ लेकिन कुछ नहीं, अब वो सबको मार रहा है। लेकिन जब भी मैं आवाज़ दूँ या उसके करीब जाऊँ तो जो जो भी करीब जाए उसको पीटे। एक लाइन वो आज तक मुझे समझ, जब मैं जाऊँ तो बस वो एक ही लाइन कि बॉस आप मत आइए मेरे पास, और ना वो मुझे मारे, लेकिन बाकी जो भी आए वो सबको पीटे। ये सिलसिला करीब पंद्रह बीस मिनट तक चलता रहा। उसके बाद गिरते उठते दौड़ते वो अचानक एक जगह गिरा और बेहोश हो गया।
अब आमिर का वेट उस वक्त होगा करीब अस्सी पचासी के जी, थोड़ा हेल्दी, तो आराम से दो हाथ और दो पैर चार लोग उठा सकते हैं। तो बेहोश हुआ तो गए उसके पास, सब उठाने की कोशिश की, नहीं उठा। तो फिर ये हुआ कि इसको चोट वोट भी लगी होगी, चलो इसको हॉस्पिटल ले चलते हैं। तो दिल्ली गेट पे एक हॉस्पिटल नियरेस्ट है, वहाँ पे हम लोग उन्होंने चलो। तो मारुति एक वैन थी जो लाइट वाइट मैन सब लेकर आए थे, तो ये था कि इसमें इसको लिटा देते हैं। तो मारुति वैन में उसको डालना था। आप यकीन माने कि हम चार पांच लोगों ने पहले उठाने की कोशिश की, नहीं उठा। फिर आठ नौ लोग आए, नहीं उठा। मतलब इतना हैवी हो रहा था कि किसी से उठ ही नहीं रहा था। तो अलग अलग मिल के करीब दस बारह लोगों ने किसी तरह बड़ी मुश्किल से आमिर हक को उठाया, उसको वैन में डाला और उसके बाद फिर हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल में वो अगले एक घंटे तक बेहोश रहा। फिर डॉक्टरों ने देखा सब कुछ। एक घंटे के बाद रात करीब तब तक दो तीन बज गया, तीन बजे उसको होश आया और जैसे ही होश आया वो अचानक उठ के सीधा, क्या हुआ, शूट ख़त्म हो गया? उसको लगा कुछ मालूम ही नहीं। फिर उसको पूछना शुरू किया तो बोला कुछ याद नहीं है। अब उसके बाद ये था कि उसको स्ट्रेचर से, बेड से, उसको डॉक्टर ने कहा कि आप लेटे रहो, तो उसने अरे मैं ठीक हूँ एकदम ये। तो वहाँ स्ट्रेचर से वो बेड से उठा के स्ट्रेचर पे, वो व्हील चेयर पे उसको रखना था कि ताकि बाहर तक ले जाऊँ, उसको चोट वोट लगी हुई थी। चार लोगों ने, दो ने दो पैर पकड़े, दो ने हाथ, आराम से वो उठ गया और उसको व्हील चेयर पे डाल दिया। अब वो आपस में बात कर रहे हैं, अभी थोड़ी देर पहले हम बारह लोग नहीं उठा पा रहे थे, ये अब इतने आसानी से उठ गया। तो ये दो चीज़ें आज तक समझ में नहीं आई। और उसके बाद फिर उसको बाहर आते आते तो वो अपने पैर पे ही चलने लगा, लेकिन उससे कुछ भी याद नहीं। और ऐसा नहीं है, तमाम इतने वक्त गुजर गए, सारी वो ताहिर चौधरी मजाक भी करता है कि तुम उस दिन ड्रामा कर रहे थे, तुम सबको पीट रहे थे, तो ये बताओ तुम्हें इस ऐसी हालत में भी ये कैसे पता कि ये बॉस हैं, तुम कह रहे हो बॉस आप मत आइएगा मेरे पास, तो ये नहीं हो सकता। हालांकि वो कसम खा के कहता आमिर हक की नहीं कभी ऐसा, मुझे कुछ याद ही नहीं है। तो वो क्या था, एक तो भूली भटियारी जगह बड़ी अजीब सी है और उसकी कई कहानियाँ भी हैं अलग अलग कि यहाँ भूत प्रेत ये साया होता है, पर हालांकि मैं मानता नहीं इन चीज़ों को। लेकिन वो पहली और आखिरी बार था और ऐसी चीज़ फिर कभी हुआ नहीं। लेकिन आमिर को आज भी याद नहीं है कि उस रात उसके साथ हुआ क्या था, और ये एक राज ही है। और दूसरा ये भी मेरे लिए राज है कि अगर उसे कुछ हुआ था तो इकलौता तब भी उसे याद कैसे था कि मैं ही उसका बॉस हूँ और वो मुझे इतनी रिस्पेक्ट दे रहा था। तो ये ये चीज़ें आज तक समझ में नहीं आता। इसी को लेकर ताहिर चौधरी हमेशा हमेशा शक करता है। तो ये भूली भटियारी की कहानी थी। आ, आज जब एक चीज़ और बता दूं, वारदात आप ज़रूर देखिएगा रात ग्यारह बजे आज तक पे। एक रिपोर्ट आई है यूएस से, एक लेटेस्ट रिपोर्ट है, उन्होंने कुछ सैटेलाइट से इमेजेस बहुत सारे देखे और उसके बाद एक रिसर्च उन्होंने तैयार की कि पाकिस्तान जो है वो न्यूक्लियर वेपन बनाने में बहुत तेज़ी से लगा हुआ है और अभी उसके पास 140 से 150 के करीब न्यूक्लियर बॉम्ब हैं, लेकिन अगले सात सालों में यानी 2025 तक यह आंकड़ा 250 तक पहुंच जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो पाकिस्तान वर्ल्ड के पांच सबसे शक्तिशाली देशों में शामिल हो जाएगा जिनके पास न्यूक है, यानी परमाणु बम है। अभी टॉप फाइव में पहले नंबर पे रूस है, अमेरिका है, देन फ्रांस है, देन चीन है और पाँचवें नंबर पे ब्रिटेन है। लेकिन अगर इनकी रिपोर्ट को मैं मानूं तो 2025 में ब्रिटेन छठे नंबर पे चला जाएगा और पाकिस्तान पाँचवें पे आ जाएगा, तो टॉप फाइव। तो एक तरफ पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है, सरकार चलाने के पैसे नहीं है, जो प्रधानमंत्री हाउस है और जो बाकी जो सरकारी बंगले हैं उनको गेस्ट हाउस और होटल बनाने की वहाँ पे सोचा जा रहा है, सरकारी गाड़ियों की नीलामी हो रही है। यहाँ तक ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान सरकार का खर्च चलाने के लिए सिर्फ तीन महीने का उनके पास बजट है, उसके पास कुछ नहीं है, लोगों ने फंड देना बंद कर दिया है। और दूसरी तरफ परमाणु बम की ये होड़ की लगातार पाकिस्तान उससे पीछे नहीं हट रहा है और वो बम पे बम बनाया जा रहा है और 2025 तक वो दुनिया के पांच सबसे शक्तिशाली देशों में शामिल हो जाएगा इन बमों की वजह से। तो इसी के ऊपर ये पूरी इनसाइड स्टोरी है आज वारदात में रात ग्यारह बजे, आप ज़रूर देखिएगा इसको। और कल आपसे फिर मिलेंगे नौ बजे।
सर एक सवाल बस सर मोहित भट्ट जी का सवाल था।
और और सारे आप लोगों के सवाल जो है मैं, हाँ एक एक सवाल मैं आज एक जीशान मुनव्वर जब मैं आ रहा था तब मैंने मेल पढ़ा था, तो उनका ये था जो कि आपने अपनी लाइफ में इतनी सारी क्राइम की स्टोरीज़ की, इतनी सारी लाशें देखी, इतनी सारी चीज़ों से गुजरे, तो कभी आपको डर नहीं लगा? ये इन्होंने बड़ी रिक्वेस्ट की थी कि आप इसका ज़रूर जवाब दें। आ, मैं भी इंसान हूँ जीशान साहब, और बहुत बार ऐसा होता है जब डर लगता है और ये चीज़ें देख के अजीब अजीब चीज़ें भी होती हैं मन में, जहन में। आ, लेकिन यह है कि हाँ, धीरे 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 थोड़ा सा आदी भी हो गया हूँ और अब इन चीज़ों को देखने का, सुनने का, झेलने का कि एक आदत सी, एक लत सी हो गई है, तब उतना नहीं लगता जितने पहले लगा करता था। हम्म
सर एक मोहित भट्ट जी का सवाल था कि जो आपने गांव गोद दिया है उसके बारे में थोड़ा बता दें।
मोहित भट्ट साहब का सवाल है, मैंने गाँव नहीं, ये मेरी बीवी ने असल में गोद भी इसको नहीं कहेंगे, एक्चुअली मेरी बीवी भी जर्नलिस्ट थी और इसीलिए हम दोनों मिले थे। और लेकिन फिर उसने चूँकि बेटी हुई तो एक को नौकरी छोड़नी थी, उसने कुर्बानी दी और उसने कहा कि तुम नौकरी करो, मैं बेटी को संभालता हूँ। ये बहुत बड़ी कुर्बानी है उसकी और अच्छा खासा करियर था। फिर जब बेटी बड़ी होने लगी थोड़ी तो स्कूल जाने लगी तो उसने जर्नलिज़्म पढ़ाना शुरू किया। उसके बाद फिर उसे लगा कि नहीं कुछ और करना चाहिए, तो मेरी वाइफ जो है वो उत्तराखंड से है और उत्तराखंड के बहुत पिछड़े वाले सारे इलाके हैं, तो ये था कि कुछ स्कूल के लिए, कुछ गांव के लोगों के लिए कुछ करना है, तो वो मैंने कहा कि बिल्कुल अच्छा है, करना चाहिए। तो वो उसको गोद लेना नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ जितनी उससे हो सकता है अपने बलबूते पे या अपने जानने वाले आसपास के लोगों से वो कोशिश करती है कोशिश। बड़ा नेक काम है और सबसे बड़ी बात है इससे सुकून मिलता है दिल को। तो ये अच्छी चीज़ है। हम्म
सर एक आदित्य श्रीवास्तव जी हैं।
हम्म।
पेड क्वेश्चन पूछ रहा हूँ सर ये वाला क्वेश्चन भी पेड था मोहित भट्ट जी की तरफ़ से।
अच्छा अच्छा मोहित साहब आप मतलब पैसे दे के सवाल मत पूछा करें यार।
और एक आदित्य श्रीवास्तव उन्होंने पेड क्वेश्चन पूछना है आपसे।
हाँ।
सर आपने पलटन मूवी देखी है तो कैसी लग रही है? कैसी लगी आपको?
एक आदित्य साहब आपने भी पैसे दे के सवाल पूछे, ऐसा मत क्या कीजिए आप लोग। आदित्य साहब का सवाल है कि आपने पलटन मूवी देखी कैसी लगी? नहीं अभी तक मौका ही नहीं मिला और आज फ्राइडे है आपके सामने हूँ सुबह से दफ्तर में हूँ शो बना रहा हूँ। लेकिन मैं जेपी दत्ता का फ़ैन हूँ और बॉर्डर फ़िल्म से लेकर अब तक। और बड़े ज़माने के बाद शायद ग्यारह साल के बाद वो जेपी दत्ता ये फ़िल्म बना रहे हैं। हालाँकि उसका गाना मैंने सुना सोनू निगम ने गाया बड़ा अच्छा है वो और जावेद अख्तर साहब ने लिखा है। मैं देखूँगा ज़रूर और देखने के बाद आपको बताऊँगा भी कि कैसी लगी लेकिन मुझे उम्मीद है कि जेपी दत्ता फ़िल्में अच्छी बनाती हैं ख़ासतौर पे जो जंग की पृष्ठभूमि में होती है वॉर की वो बेहतरीन पिक्चराइजेशन होती है उनकी।
सर एक कपिल यादव जी बोल रहे हैं कि crime tak को आप रेडियो पे भी आ जानी चाहिए क्योंकि गाँव गाँव तक हमारी आवाज़ पहुँचनी चाहिए खासकर आपकी जो जुर्म की दुनिया से हमें बचा के रखे।
कपिल यादव साहब नमस्कार। पहले तो और शुक्रिया कि आपने कहा कि रेडियो पे भी आ जाना चाहिए कहानी। आ, अभी तो सोचा नहीं है लेकिन क्या पता वैसे हाँ हम लोगों के ग्रुप में एक रेडियो भी है आप में से कितने लोग सुनते हैं नहीं मालूम लेकिन आ,
और और
इश्क ओए हाँ ओए इश्क एफएम ये रेडियो है तो कभी मौका मिला तो चलिए उस पर भी मैं सुनाता हूँ। हम्म।
सर पेरोल और बेल में क्या फ़र्क है? आर टी नाम की आर और टी नाम की आईडी है।
एक आरटी का सवाल है कि पेरोल और बेल में क्या फ़र्क है? बेल तभी आपको मिलता है जब तक कि किसी केस का फैसला नहीं आ जाता। मतलब ट्रायल चल रहा है तो जब तक ट्रायल चल रहा है आप जमानत के हकदार हैं। और जैसे ही फैसला आ गया, मान लीजिए अदालत ने कह दिया आपको तीन साल की सज़ा, आपको पाँच साल की सज़ा, आपको दस साल की सज़ा, तो फिर आप रेगुलर बेल नहीं ले सकते, आप उसके फिर हकदार नहीं हैं। लेकिन अब यहाँ पे एक सवाल उठता है कि चलिए सलमान खान को जेल हो गई, सज़ा भी हो गई, सज़ा याफ्ता भी है, फिर भी वो बेल पे हैं, तो उसमें दूसरा ऑप्शन होता है कि लोअर कोर्ट ने आपको सज़ा सुना दी, लेकिन सज़ा पाँच साल से कम है तो आप हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे, उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट जाएँगे। तो अगर आप एक किसी कोर्ट के फैसले को ऊपरी अदालत में चैलेंज करते हैं तो आप बेल ले सकते हैं जब तक कि आखिरी फैसला नहीं आ जाता। जैसे संजय दत्त के मामले में था कि कन्विक्ट हुए, उसके बाद वो हाई कोर्ट में टाडा कोर्ट ने सुनाया, फिर सुप्रीम कोर्ट में जब मामला मामला गया तब तक वो बेल पे थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जैसे ही कहा कि नहीं छः साल की सज़ा होगी, बेल कैंसिल और सीधा जेल। तो बेल यही होता है कि जब तक फैसला नहीं आ जाए अदालत का, आप बेल के हकदार हैं, लेकिन एक बार फैसला आ गया, आप कन्विक्ट हो गए, आपको गुनहगार मान लिया गया, आपको सज़ा सुना दी गई, तो अब बेल ख़त्म, यहाँ से पेरोल चालू। लेकिन पेरोल हर चीज़ों में नहीं मिलता। पेरोल का मतलब होता है जनरली ये मानवीय आधार पे दिया जाता है।
ह्यूमन ग्राउंड पे। फैमिली में किसी की डेथ हो गई, किसी की शादी है, या ऐसी कोई चीज़ें अचानक आ जाती हैं तो उसमें आपको पेरोल पे छोड़ सकते हैं। ये नहीं कि आपको गर्मी की छुट्टी मनाने जाना है बीवी बेटी के साथ या कहीं और जाना है तो आपको पेरोल लेंगे, नहीं। पेरोल मतलब कोई भी ऐसी अर्जेंसी या ऐसी चीज़ें जो ह्यूमन ग्राउंड पे, अगर घर में कोई बुज़ुर्ग है, कोई बीमार है, किसी की डेथ हो गई है, किसी बहुत करीबी के अपने बच्चों में से किसी की शादी है, <clears throat> या एक कोई ऐसा है कि फैमिली में आपका सिर्फ एक ही मेंबर है, उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है और वो बुरी तरह से बीमार है, हॉस्पिटल में देखना, तो आपको पेरोल मिल सकता है। तो पेरोल सिर्फ मानवीय आधार पे इमरजेंसी में मिलती है और वो भी पेरोल पेरोल का हकदार सिर्फ कन्विक्टेड होता है। जब तक मुकदमा चल रहा है वो पेरोल नहीं मिलेगा। मुकदमा जब तक चल रहा है ज़मानत मिल सकती है, मुकदमा ख़त्म देन पेरोल।
सर एक सवाल है कि कि मर्डर के पीछे मोटिव क्या था? तो ये भी आप बता दें।
अच्छा, एक सवाल बहुत सारे लोगों ने पूछा कि नीतीश कटारा के मर्डर के पीछे मोटिव क्या था। ये मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि लोअर कोर्ट ने बल्कि अपने फैसले में लिखा था कि दिस इज़ ऑनर किलिंग. हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इसको बदल दिया कि ये ऑनर किलिंग नहीं है, आ, लेकिन मोटिव यही था कि डीपी यादव के फैमिली के लोग भारती यादव और नीतीश के रिश्ते से खुश नहीं थे। दूसरा जो बातें होती थी वो ये थी कि इससे इनको लगता था कि मेरी फैमिली की बदनामी हो रही है कि हमारे घर की लड़की किसी और के साथ घूम रही है, किसी और के साथ इश्क करती है। तो ये चीज़ें जो है उनको बुरा लगता था। और ख़ासतौर पे अब चूँकि विकास और विशाल यादव यंग 24-25 साल के, और अगर कोई ताना मारता या कोई टोक देता था कि तुम्हारी बहन का मैंने सुना ऐसा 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 है, तो वो गुस्सा। तो यही मकसद और यही मोटिव बना इस कत्ल के पीछे।
एक अभिषेक शर्मा जी हैं, वो बोल रहे हैं कि उनकी सात साल की बेटी है, उससे आप बे, बेटी को उनकी आवाज़ आपकी आवाज़ अच्छी लगती है और हमेशा भूल कर भी वारदात का शो नहीं छोड़ती है देखना।
हम्म। अभिषेक शर्मा साहब नमस्कार। और आपने बताया कि आपकी सात साल की बेटी है और वो कभी भी शो नहीं छोड़ती और वारदात भी देखती है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। उसे मेरी तरफ से बहुत सारा प्यार दीजिएगा और मुझे उसका नाम ज़रूर बताइएगा अगली बार। और मुझे अच्छा लगा। और हम्म
सर एक Indian administrative Indian police ID से नाम था कि जब पोस्टमार्टम देखते हैं तो बहुत ज़्यादा डर लगता है और उन्हीं से फिर उन्होंने दूसरा सवाल भी पूछा, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पब्लिक के लिए होते हैं पर काम ये बाहुबली और पॉलिटिशियन के लिए करते हैं, तो आपका आपकी क्या राय है इसमें?
हम्म अच्छा, इनका जो पूरा नाम है जो आपने सवाल बताया, इंडियन पुलिस crime Tak.
crime तक।
आ, एक तो मैं आपका नाम जानता हूँ, आपने आज मेल भेजा, मैंने कल रिक्वेस्ट की थी कि आप आपके बारे में जान के रहूँगा और आपने बताया, तो थैंक यू वेरी मच, आपने ट्रस्ट करके बताया। और इनकी कहानी मैं बाकी crime tak के मेंबरों को बता दूं कि एक्चुअली इनका नाम कुछ और है। इंडियन पुलिस इन्होंने इसलिए आईडी बनाया क्योंकि ये कभी पुलिस में जाना चाहते थे, किसी वजह से ये पुलिस में नहीं जा पाए, लेकिन पुलिस वालों के लिए इनके मन में बहुत इज्जत है और इनके फैमिली के बहुत सारे लोग अब पुलिस में हैं, तो इंडियन पुलिस इन्होंने ये रखा। और दूसरा crime tak इन्हें बहुत पसंद है और crime tak से ये लगातार जुड़े हैं, हर दिन कहानी सुनते हैं। तो इनका ये कहना था कि मैंने crime tak के प्रति अपना प्यार जताने के लिए अपना जो आईडी है वो इंडियन पुलिस crime tak रखा। तो दिल से आपका शुक्रिया। और इसी तरह आप देखते रहें। पोस्ट, अभी जो इन्होंने सवाल किया पोस्टमार्टम को लेकर,
हाँ कि बहुत ज़्यादा डर लगता है।
आ देखिए पोस्टमार्टम मतलब बहुत सारे लोग, जब मुझे तो इंजेक्शन से डर लगता है सबसे ज़्यादा दुनिया में, वो मेरी बेटी मेरा मजाक भी उड़ाती है, लेकिन मुझे सच बताऊँ मुझे इंजेक्शन से बहुत डर लगता है। पोस्टमार्टम में अगर जो चीज़ें आप दे, मैं एक बार देख चुका हूँ लाइव, वो भी गलती से एकदम। दिल्ली के एक काउंसलर थे आत्माराम गुप्ता, ओपन में बॉडी रखी हुई है और जो स्वीपर है वो पोस्टमार्टम कर रहा है, पूरा पेट खुला हुआ है, सब कुछ देख, देखा नहीं जाता, नहीं देख सकते, तो वो तो लगेगा ही, आपने सही कहा बिल्कुल। लेकिन जो लोग करते हैं आदत हो जाती है उनकी भी। हम्म।
सर एक नेहा श्रीवास्तव जी हैं वो बोले कि सर मैं नौ बजे से काम छोड़ के पूरी फैमिली को हमने सब्सक्राइब करवाया सबसे पहले और नौ बजे बैठ के हम crime tak देखते हैं नेहा श्रीवास्तव जी।
नेहा श्रीवास्तव जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने पूरी फैमिली से सब्सक्राइब किया और करवाया और नौ बजे से आप देखती हैं। आप लोगों का बस इसी तरह प्यार crime tak के परिवार को और बड़ा करेगा, अच्छा करेगा। और कोशिश करूंगा मैं कि आप लोग अगर इतना भरोसा करते हैं तो इसी तरह की कहानियाँ और जो सच है उन कहानियों के पीछे का वो आप तक पहुँचाऊँ, आपको सुनाऊँ। तो बस देते रहिए, आप देखते रहिए और सारे घर के अपने तमाम लोगों को मेरी तरफ से आप नमस्कार भी कहिएगा। और अपने जो भी सुझाव हैं, ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ अच्छी लगे, जो सुझाव है, जो कमियां हैं वो भी बताएं, हम, मैं और मेरी पूरी टीम उसको दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे।
सर कई लोगों की सजेशन है कि आप जैसे वारदात जब शूट करते हैं तो मतलब वो दिखाएँ कि कौन कौन सी टीम लगती है कहाँ शूटिंग होती है।
अच्छा हाँ, ये है एक नहीं, कई लोगों का एक सवाल है कि जब मैं वारदात शूट करता हूँ या सारी चीज़ें तैयारी होती हैं तो वो मैं दिखाऊँ आप लोगों को। आप पक्का मैं न सिर्फ ये कि वारदात कैसे शूट होता है वो दिखाऊँ, वो शूट करूँगा, कैसे स्टोरी एडिट होती है, कैसे एक एक टीम मेंबर का इसमें कितनी मेहनत होती है, कौन क्या काम करता है, कैसे करता है, एक पूरी स्टोरी कैसे तैयार होती है, फिर ऑन एयर जाती है, कैसे एंकर क्या करता है, ये मैं पूरी आपको इसी crime tak पे पूरा शूट करके और बहुत अच्छे से उसको एडिट कराकर बहुत जल्द आप तक लेकर आऊँगा। तो कल अब नौ बजे मिलेंगे हम लोग, क्योंकि थोड़ा आज स्टोरी भी खास है वारदात में और उसमें बहुत सारा काम भी अभी बाकी रह गया।
सर कल डेढ़ बजे के लिए डेढ़ बजे के लिए कल मैम के लिए।
हाँ, तो कल मिलेंगे नौ बजे। और दूसरा मुझे उम्मीद है कि आप लोग डेढ़ बजे भी देख रहे होंगे क्राइम अगेंस्ट वुमेन्स के बारे में जो भी जानकारी आप लोगों को चाहिए होती है या जो भी इश्यूज़ हैं या जो एक्सपीरियंस है तो वो मुमताज़ लेकर आती हैं, तो ज़रूर उसे डेढ़ बजे देखिए, उसका हौसला बढ़ाइए। और कल नौ बजे फिर आपसे मुलाकात होगी, कल सैटरडे है और कोशिश करूँगा कुछ कुछ डिफरेंट और अच्छी चीज़ आपको सुनाऊँ। हालांकि क्राइम में सारी बुरी ही चीज़ होती है, लेकिन क्या बताऊँ। तो चलिए खैर, कल मिलते हैं, टेक केयर और सब अच्छे रहिए, खुश रहिए और इसी तरह crime tak का हौसला बढ़ाते रहिए, crime tak के परिवार को बड़ा करता रहिए। Thank you very much.